हाय फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में आप देखेंगे samosa chatni की recipe और हमने दो तरीके का samosa बनाया हुआ है। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे gehun ke aate में अजवाइन मिलाएंगे, उसके बाद नमक डालेंगे और ऑयल डाल के इन्हें मिक्स कर लेंगे बढ़िया से। उसके बाद इसमें पानी डाल करके गूँथ लेना है हल्का हल्का। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो अच्छे लगे तो आप शेयर भी करिएगा। तो चलिए अब इसको हम गूँथ लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाएंगे।
और समोसे
समोसे के लिए चटनी भी बनाएंगे। तो यहाँ पे आटा को गूँथ लिए हैं और चटनी बनाने के लिए टमाटर, लाल मिर्च, पत्ता गोभी लिए, थोड़ा सा बिल्कुल पत्ता गोभी लेना है। उसके बाद पकने के लिए ऑयल, जीरा, लाल मिर्च, टमाटर, पानी डाल देना है। और अब यहाँ पे जाएगा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर कलर के लिए, अगर आपके पास ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद नमक डाल देंगे और यहाँ पे अचार का छिलका ले लेना है। ऐसे में बहुत tasty chatni बनती है। तो यहाँ पे टमाटर जब पक गए हैं तो इनको चलिए अब पीस लेते हैं और साथ में अचार के छिलका भी रख लेना है। उसके बाद टमाटर का छिलका भी निकाल देंगे यहाँ पे। उसके बाद और पत्ता गोभी को भी थोड़ा सा पीस लेना है इसी के साथ में। थोड़ा सा आप इसमें लहसुन भी पीस सकते हैं। और ये देखिए हमारी चटनी बन गई है। उसके बाद चलिए आलू को फ्राई करते हैं। सरसों का तेल डाले हैं, जीरा, खड़ी धनिया। उसके बाद यहाँ पे जाएगा बारीक कटा हुआ अदरक, काली मिर्च का पाउडर, हरी मिर्च। उसके बाद डाल देना है हरी मटर। एक मिनट इसे चलाते हुए पकाएंगे। और अभी इसमें हम डाल देते हैं चाट मसाला। यहाँ पे देखे लिए हैं, ऐसे में बहुत tasty बनती है आलू। और उसके बाद डालेंगे इसमें पानी ताकि पक जाए मसाला। और यहाँ पे उबला हुआ मैश करके आलू डाल देना है। लहसुन भी आप पसंद करते हैं तो आप इसमें डाल दीजिएगा। ये देखिए, इससे ज़्यादा हमें मसाले नहीं डालना है। नमक डालेंगे, ऐसे में बहुत अच्छे बनते हैं। तो आलू फ्राई हो चुका है, आप इसमें लास्ट में हरी धनिया भी डाल सकते हैं। तो चलिए दूसरे तरीके का आलू फ्राई करते हैं। तो मैगी मसाला आलू फ्राई करने के लिए सरसों का तेल डालना है, जीरा, खड़ी धनिया, अदरक, हरी मिर्च, हरी मटर, काली मिर्च का पाउडर। उसके बाद जाएगा इसमें मैगी मसाला। ये देखो इतना डाल दिए हैं, थोड़ा सा चलाते हुए पकाएंगे। उबला हुआ जो आलू था उनको हम पहले छील करके मैश कर लिए थे, अब इसी में डाल देंगे और नमक भी जाएगा इसमें टेस्ट के अनुसार। मिक्स करेंगे सबको। दो मिनट पका करके इनको थाली में निकाल लेना है। अभी आप देख सकते हैं दोनों तरीके का आलू फ्राई होकर के तैयार है, एक चाट मसाला और एक मैगी मसाला का। और अब बनाते हैं samosa. तो सबसे पहले चकई कट करेंगे छोटे-छोटे। यहाँ पे जितना बड़ा आप samosa बनाना चाहते हैं आप उतनी बड़ी चकई को कट कर लें। उसके बाद बेल करके बीच से कट कर लेना है, थोड़ा सा लंबे साइज़ में बेलना है। और यहाँ पे कट करने के बाद इस तरीके से बना करके आलू को भर लेना है। और ये देखो samosa बन गया। चलिए अब इसी तरीके से सबको बना लेते हैं। दूसरा भी आपको बना करके दिखा रहे हैं। ये मैगी मसाले का आलू भर करके इसको भी बना लेना है।
सच में फ्रेंड्स बहुत tasty लगते हैं, आप दोनों तरीके से बनाइएगा। यहाँ पे चाट मसाले का samosa और maggi masala ka samosa दोनों बन गया है और अब इनको एक साथ हम करेंगे फ्राई। तो चलिए ऑयल को गर्म कर लेना है। सबसे पहले इंडक्शन पे यहाँ पे कढ़ाई को चढ़ा दिए हैं पहले से। अभी देख सकते हैं समोसे जब अच्छे से फ्राई हो जाएं दोनों तरफ बढ़िया से, तब इन्हें निकाल लेना है। चलिए अब इसी तरीके से और भी samosa को हम फ्राई करके आपको दिखाते हैं। दूसरी बार भी इनको ऐसे एक एक करके डालना है और ये देखिए फ्राई हो गए हैं। ये gehun ke aate ka samosa सच में बहुत अच्छा लगता है, आप भी बनाइएगा। और जब ये samosa बन जाएंगे तब आपको क्या करना है, हरी मिर्च को भी फ्राई कर लेना है। समोसे के साथ में बहुत अच्छे लगते हैं। और आपको ये video अच्छे लगे तो आप शेयर भी करिएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे samosa जो है बन करके तैयार हो चुका है। लास्ट में हरी मिर्च को फ्राई करके निकाल लेना है कुछ इस तरीके से। और ये देखो दोनों तरीके का samosa रेडी है, साथ में चटनी भी है। और अगर आप ऐसे समोसे बनाएंगे तो आपका मन करेगा बस खाते ही जाओ।